कोरोना वैश्विक महामारी का रूप ले चुका है और भारत में भी विकराल रूप में सामने आ रहा है। और वैसे में बिहार में जहां पर पचास हज़ार से ज़्यादा मजदूर वापस आ चुके हैं इस कोरोना संक्रमण के खतरे के बीच, और अभी लाखों आने वाले हैं, ऐसे में बिहार सरकार की चुनौती बहुत बढ़ गई है। आखिर जो करोड़ों मजदूर आएंगे बिहार में, जो बिहार से बाहर जाकर कमाते खाते हैं, तो बिहार के सामने अगली चुनौती क्या पेश होने वाली है? संक्रमण का खतरा तो है ही, साथ में उनके खाने पीने की चुनौती भी सामने आएगी। हमारे साथ जाने माने समाज शास्त्री हैं एस नारायण जी, इनसे बात करेंगे कि कौन सी चुनौती आने वाले दिनों में बढ़ेगी बिहार सरकार की, कौन कैसी चुनौती देख रहे हैं बिहार सरकार के सामने, क्योंकि पचास हजार से ज़्यादा लोग आ चुके हैं और अभी लाखों लोग आएंगे अभी, क्योंकि बिहार के तो करोड़ों मजदूर बाहर काम करते हैं।
देखिए, सबसे बड़ी चुनौती होगी उनके खाने, रहने और पानी पीने की व्यवस्था। गांव में तो जब वो लौटे हैं तो अब गांव के साथ उनका नाता तो बहुत दिन पहले से टूट गया है। गांव में कोई उनके लिए ऐसा, ऐसी व्यवस्था नहीं है जहां उनको कोई रोजगार मिले। अब जब सोचिए कि लाखों लाख आदमी गांव में बेकार बैठा होगा तो फिर उस समय उसकी क्या स्थिति होगी, उसकी मानसिक स्थिति क्या होगी, क्योंकि उसको तो पैसा खर्च करने का आदत हो गया, कुछ न कुछ पैसा कमाता है, खर्च करता है। यहाँ तो कमाई का कोई साधन ही नहीं है, कोई रोजगार मिलेगा नहीं। तो ऐसी स्थिति में उसके लिए क्या तैयार करना चाहिए? जैसे हमारे पास NREGA, M, M G N R E G programme है, तो उस तरह का कोई और प्रोग्राम होना चाहिए इन मजदूरों के लिए जो वापस लौटे हैं, तब जा कर के ये होगा। हम लोग करो
जो मजदूर वापस लौटे हैं वो बहुत दिनों से बाहर हैं, उनका तो लाल कार्ड भी नहीं होगा, बहुत कुछ चुनौतियां होंगी।
नहीं, उनका कोई राशन कार्ड भी नहीं होगा, उनका राशन कार्ड बनेगा भी नहीं, वो बी पी एल में है ये भी नहीं पता चलेगा, कहीं उनके हेल्थ के लिए भी वो नहीं जाएंगे और ना कहीं उनका इलेक्शन जो सामने है तो इलेक्शन में वो वोट भी नहीं दे सकते हैं। तो इससे जो एक सामाजिक, जो समरसता है वो बिगड़ेगी, और वह जब बिगड़ेगी तो उसको संभालने की कोई तैयारी मुझको नहीं दिख रही है। ऐसी स्थिति में ये जो सामाजिक द्वंद्व बढ़ेगा, और जब सोशल कन्फ्लिक्ट होगा तो सोशल कन्फ्लिक्ट का जो ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस है, मैकेनिज्म ऑफ सोशल कंट्रोल, वो तो ध्वस्त हो गया, और जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनको उसके लिए कोई रिस्पेक्ट भी नहीं है कि वो करें, क्योंकि वो अपने हिसाब से जीवन जी रहे हैं। तो ये उसमें क्या होगा, उच्छृंखल सामाजिक व्यवस्था हो जाएगी, और उस सामाजिक व्यवस्था को कैसे लिंक करेंगे कानून की व्यवस्था से, इसका एक बहुत बड़ा गैप मुझको दिखता है।
प्रोफेसर साहब, आपको नहीं लगता है कि जो लाखों मजदूर बिहार में आएंगे, जो बाहर काम करते हैं, तो वो चुनौती है उनको खाने पीने और रोजगार की, लेकिन चुनावी मोड में बिहार आ जाएगा। कोरोना का संक्रमण का दौर अभी कितना दिन चलेगा पता नहीं, लेकिन चुनाव तो छः महीने बाद है, तो संक्रमण के तुरंत बाद तो नेताओं में आपाधापी मचेगी चुनाव की तैयारी के लिए, तो ऐसे में कितने इग्नोर किए जाएंगे वो मजदूर जो बाहर से आए हैं बिहार?
जो बाहर से मजदूर आए हैं बिहार में तो वो बहुत ही इग्नोर फील करेंगे, क्योंकि उनका कोई पार्टिसिपेशन नहीं होगा इलेक्शन में, ना उनका कोई पंचायत में कोई बात सुनेगा। तो इसलिए उसका अभी से कुछ ना कुछ तैयारी करना चाहिए जिससे कि वो उनका पार्टिसिपेशन या पॉलिटिकल प्रोसेस में हो। और दूसरा, उनके लिए कोई ना कोई इनकम जनरेशन का जो प्रोग्राम है वो भी होना चाहिए। कोई
लेकिन पॉलिटिकल प्रोसेस में उनका पार्टिसिपेशन होगा तो, तो नेताओं से यही मांगेंगे कि हमको राशन दो, हमको लाल कार्ड दो, हमको नौकरी दो, रोजगार दो, कहाँ से दे पाएगी सरकार?
नहीं, सरकार नहीं दे पाएगी। और एक बार जाने के बाद दोबारा नेता उस क्षेत्र में जाने की हिम्मत नहीं करेंगे, क्योंकि वो बहुत वायलेंट हो जाएगा। ऐसा, ऐसा लगता है, क्योंकि जो दूसरे स्टेट में इस तरह का जब सिचुएशन होता है और इलेक्शन होता है तो जो वोटर है वो वायलेंट हो जाता है। जब वायलेंट हो जाएगा तो फिर उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा। या तो फिर आप इलेक्शन को आगे छः महीने के लिए टालिए, पहले कोरोना को कंट्रोल करिए, फिर इन जो आए हैं बाहर से उनको फिर बाहर भेजिए और तब आप इलेक्शन कराइए, तो हो सकता है,
आपको लगता है कि इस तरह का संवैधानिक संकट पैदा हो सकता है?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि आप जो लोग आ रहे हैं, आप देखिए ना, पैदल इतने इतने दूर से चले आ रहे हैं, तो उससे आप समझिए कि उनका मनोबल बहुत मजबूत है, तब ना हज़ारों किलोमीटर पैदल चल के आए हैं। और जब आ गए हैं तो रास्ते में कितनी भी मुसीबतों को सामना करके आए हैं, और जो उनको प्रॉब्लम हुआ, उनको जो दिक्कत हुआ है, उसलिए इसलिए वो जो भी स्टेटमेंट टेलीविज़न पे या अखबार में छप रहा है, उससे लगता है कि वो इस व्यवस्था से बहुत परेशान हो गए हैं और बहुत ऊबे हुए हैं। तो उनसे कोई इस तरह का उम्मीद करना कि वो बिल्कुल संयमित और सामाजिक व्यवस्था में जिएंगे, ये उम्मीद करना सही नहीं होगा।
लॉकडाउन अचानक पूरे देश में घोषित कर दिया गया, लेकिन उसके पहले जो व्यवस्था की जानी चाहिए थी, ये सोचना चाहिए था कि बाहर जो मजदूर काम करते हैं अपने घर भागेंगे, उनके रहने खाने इलाज की व्यवस्था होनी चाहिए, ये सब कुछ हुआ नहीं। ये कितना बड़ा गलत फैसला था।
ये बहुत बड़ा गैप है, क्योंकि जो जहाँ थे उनको वहीं रखना चाहिए था, तो ये संक्रमण नहीं फैलता। अभी तो जब आ गए हैं, इतने मजदूर आ गए हैं, तो उसमें से कम से कम ट्वेंटी परसेंट तो ज़रूर ही संक्रमित होंगे या संक-, और दूसरों को संक्रमित करेंगे, क्योंकि कितनी दूर से चलकर पैदल आए हैं, तो इन्फेक्शन तो हुआ ही होगा, और जब इन्फेक्शन हुआ होगा तो उसको चेक करना और मुश्किल हो जाएगा। तो ये, ये एक गलत डिसीजन ऐसा कुछ लगता है कि इस, इस तरह कोई प्लानिंग के साथ कुछ करना चाहिए था।
आपको लगता है कि बिहार सरकार के पास इतनी व्यवस्था है कि लाखों मजदूरों का मेडिकल टेस्ट कर ले और तब बिहार में एंट्री दे?
नहीं नहीं, वो तो उत, उतनी व्यवस्था नहीं है, उतनी व्यवस्था है ही नहीं, ये हो नहीं सकता क्योंकि बिहार सरकार तो कह रही थी कि आप बॉर्डर पर ही रोक लीजिए, आने मत दीजिए, तो इनके पास उतनी व्यवस्था नहीं थी, तभी ना वो कह रहे थे कि बॉर्डर पे रोको नहीं तो इन्फेक्शन और बढ़ेगा।
बॉर्डर पर तो रोक दिया आज से, लेकिन बॉर्डर पर रोकने से समस्या का समाधान तो होगा नहीं।
तो वो रुक कहाँ रहा है, वो तो छिप करके अंदर आ ही रहा है ना। और बॉर्डर पे रोक देने का कोई समस्या नहीं, उससे और उनसे उग्रता बढ़ रहा है क्योंकि उनमें जो असंतोष की भावना और ज़्यादा फैल रही है।
बिहार सरकार कह रही है कि बॉर्डर पर रोक लेंगे, बिहार में घुसने नहीं देंगे। दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश की सरकार उनको बसों में भर भर करके बिहार भेज रही है।
भेज रही है। तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट है ना कि एक स्टेट दूसरे स्टेट को कोऑपरेट नहीं कर रहा है और एक कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन आ जा रहा है। तो इस कॉन्फ्लिक्ट से सफ़र कर रहे हैं जो नागरिक हैं वो ना सफ़र कर रहे हैं, तो नागरिक को तो आपको सुविधा देना है ना, तो आप सुविधा कहाँ दे रहे हैं? सुविधा देने के बजाय उसको एक कॉन्फ्लिक्ट में, डायलेमा में आपने डाल दिया। एक दो स्टेट का अपना अपना डिसीजन है, तो इंडिपेंडेंट डिसीजन तो नहीं होगा।
आपको नहीं लगता है कि जो मजदूरों का पलायन है उस वजह से लॉकडाउन भी फेल हो गया है, सोशल डिस्टेंसिंग का जो फार्मूला है वो भी काम नहीं कर रहा?
नहीं, नहीं काम कर रहा है, क्योंकि सो, सोशल डिस्टेंसिंग तो नहीं, ये फिजिकल डिस्टेंसिंग आप कहें कि एक दूसरे से रखेंगे। सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब तो कुछ और होता है।
लेकिन यही वर्ड प्रचलित है, प्रधानमंत्री से लेकर सब लोग सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हैं।
कह रहे हैं वो कहने दीजिए, कह रहे हैं तो ठीक है, लेकिन वो उसका प्रयोग आप सोशल साइंस के पर्सपेक्टिव में उसका आप नहीं कर रहे।
हाँ, फिजिकल डिस्टेंसिंग होना चाहिए।
फिजिकल डिस्टेंस ठीक होना चाहिए। तो उसमें आप जब जब देखेंगे कि इस तरह से कोई प्लान है नहीं, कोई पॉलिसी है नहीं, सडनली ये तो आपको चार महीना पहले जब चाइना में हुआ था उसी समय पॉलिसी और प्लान होना चाहिए था कि हमारे कंट्री में अगर आएगा तो हम क्या करेंगे, उस समय कर लेते तो हो जाता। हर स्टेट को एक ही तरह का डायरेक्शन होना चाहिए, हर स्टेट एक ही तरह के रूल्स को फॉलो करे। अब वो कहेगा हम बॉर्डर पे रोकेंगे, वो कहेगा हम भेज देंगे, और दोनों नेबरिंग स्टेट है।
यहाँ तो आग लग गई तब कुआं खोदा जा रहा है।
हाँ, ये इससे इससे आम आम नागरिक को, गांव में रहने वाले लोग को बहुत कष्ट होगा।
कैसा स्वरूप देखते हैं जो कोरोना संक्रमण का रूप ले चुका है, बिहार में हजारों हजार लोग वापस आ रहे हैं, तो उससे कितना बड़ा खतरे के रूप में आप देख रहे हैं?
नहीं, ये तो एक सामाजिक संक्रमण बहुत ज़्यादा होगा तो, और उस उसको हम अभी तो लोग नहीं इमेजिन कर रहे हैं, देख नहीं रहे हैं, फोर्स ही नहीं कर रहे हैं कि क्या होने वाला है, लेकिन जब होगा तो उसका दुष्परिणाम सर लोगों को भुगतना पड़ेगा।
तो आप देख रहे हैं कि जाने माने समाजशास्त्री मान रहे हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर संक्रमण का खतरा बिहार में पैदा हो सकता है और जब कम्युनिटी संक्रमण होगा, कोई कम्युनिटी संक्रमण का शिकार होगी, तो शायद उससे लड़ पाना किसी भी सरकार के बुत्ते की बात नहीं होगी। और बिहार में जहां पर स्वास्थ्य व्यवस्था उतनी दुरुस्त नहीं है, वहां चुनौती ज़्यादा बढ़ जाएगी।